Hello and welcome friends, Microsoft Excel सीखने की सीरीज में मैं सुरज आपका स्वागत करता हूँ और आज की ये वडियो है Microsoft Excel की जैसा कि आप देख सकते हैं, यहाँ पर कुछ डेटा हमारे पास मौझूद है अगर इसको आप कॉपी करना चाहते हैं, तो यहाँ से सिंपली सेलेक करते हैं Ctrl C करते हैं या Right Click करके आप कॉपी कर लेते हैं, ठीक है, लेकिन क्या ये Image Format में आता है अगर मैं इसको नीचे यहाँ पर पेस्ट करता हूँ, आप देख सकते हैं, तो यहाँ पर आपको फॉर्मूला वगरा सब कुछ दिखाई पड़ता है यहाँ पर फॉर्मूला आपको दिखाई पड़ा है, लेकिन इसको Image Format में लाने का क्या तरीका हो सकता है, वो आपको बताने जा रहा हूँ, तो वीडियो को ध्यान से देखिए, चलिए, इसको हम एक नए स्टाइल से कॉपी करना सीखते हैं, बहुत आसान है, यहाँ पर इ क्लिप बोड के अंदर, देखिए, Format, Painter, Copy, Cut और Paste, यह सारे बटन किस के अंदर होते हैं, क्लिप बोड के अंतर गत, ठीक है, तो हमें यहाँ पर Copy पर जाना है, और यह जो Arrow बनी हुई है, इसको क्लिक करना है, और यहाँ पर लिखा हुआ है, Copy as a Picture, बस इसको क्लिक कर देना है, और इसको जियों का तियों रहने देना है, बिट मैप नहीं करना है, पहला ही Option पर टिक रहने देना है, और यहाँ से OK कर देना है, तो यह अप Copy हो चुकी है, अगर हम इसको यहाँ पर Paste करते हैं, आप देखिए, इसको अगर मैं Paste कर देता हूँ, यहाँ से, तो आप आते हैं, तो आपको कोई formula नहीं दिखाए पड़ेगा, यहाँ पर click ही नहीं हो पाएगा, यह clickable नहीं है, आप यहाँ से इसको छोटा कर सकते हैं, यह देखिए, यह बहुत ही आसानी के साथ इसको छोटा कर लिया मैंने, ठीक है, और यह जो है, यहाँ से बड़ा भी कर सकत है, तो वीडियो पसंद आये, तो शियर करें, थैंक यू फॉर वाचिंग इस वीडियो,